तो हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम कालेलकर जी के जीवन परिचय के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
इनका जन्म सन अठारह सौ पचासी ईस्वी में महाराष्ट्र के सतारा जिले में हुआ था। इनके पिता का नाम बालकृष्ण कालेलकर था, जो कोषाधिकारी थे। मातृभाषा मराठी के अलावा इन्होंने हिंदी, गुजराती, बंगाली, अंग्रेजी, संस्कृत आदि भाषाओं पर स्वाध्ययन से अच्छा अधिकार कर लिया था। ये बाल्यकाल से ही कुशाग्र बुद्धि के तथा प्रतिभा संपन्न थे। इन्होंने बम्बई विश्वविद्यालय से बीए किया और बड़ौदा के गंगानाथ भारती सार्वजनिक विद्यालय के आचार्य पद पर नियुक्त हो गए। इनकी कार्य पद्धति, विचार तथा मधुर व्यवहार को देखकर इनको काका का विशेषण दिया गया। इन्होंने साबरमती आश्रम में प्रधानाध्यापक और तदनंतर गुजरात विद्यापीठ में अध्यापन कार्य किया। बाद में दिल्ली आकर ये हिंदुस्तानी प्रचार सभा का कार्य देखने लगे। हिंदी के अलावा गुजराती में भी इन्होंने स्तुत्य कार्य किया। इन्हें महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ ठाकुर और राजर्षि टंडन जी के निकटतम संपर्क में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। काका साहब ने राष्ट्रमत नामक मराठी पत्र का संपादन किया तथा स्वतंत्रता सेनानी होने के कारण अनेक बार जेल यात्राएं भी की। जब अंग्रेज गुप्तचर इनका पीछा कर रहे थे तब कुछ समय के लिए ये सन्यासी बनकर हिमालय की पहाड़ियों में छिप गए थे। वे संविधान सभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य तथा अनेकों आयोगों के अध्यक्ष भी रहे हैं। भारत सरकार द्वारा आपको पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया था तथा इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में हो गई। रचनाएं हिमालय प्रवास, जीवन व्यवस्था, उस पार के पड़ोसी।